हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं विकास का फाइनल जो टेस्ट आ रही है असाइनमेंट Standard 9 का अपने स्टार्ट करने वाले हैं। इसका पहले मैंने यही Standard 9 का ऑलरेडी सेक्शन बी के कुछ चैप्टर्स के मैंने ऑलरेडी अपलोड करके वीडियो रख दिया है, जो आपने नहीं देखा हो तो अपनी चैनल्स पर है, वहाँ पे जाके आप देख लीजिए। सो, आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर 5 तक के सम, मे बी चैप्टर नंबर 7 तक के सम मैंने ऑलरेडी सॉल्व करके रखे हुए थे, देन चैप्टर नंबर 8 से बाकी था। सो, आज अपने स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 8 के बाद वाले सम्स। सो लेट्स स्टार्ट। चलो रीड करो question number 1। In a quadrilateral A B C D angle A raise to B raise to C raise to D is equal to 4 raise to 5 raise to 4 raise to 5। Find the all angles of the quadrilateral A B C D. मतलब ए बी सी डी के आपके सारे एंगल्स आपको फाइंड आउट करना है। देन क्वेश्चन क्लियरली समझ में आ गया आपको। चलो तो सबसे पहले अपने क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे चैप्टर नंबर 8। Okay right. So question number 1 की बात करेंगे, क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी। तो अपने सबसे पहले क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर देते हैं, क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर देते हैं A B C D. Then उन्होंने अपने को क्या दिया गया है कि क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी में एंगल्स का रेशियो आपको दे दिया गया। लिख देते हैं angle A raise to B raise to C raise to D is equal to 4 raise to 5 raise to 4 raise to 5, ये आपको गिवन है। चलो सो फिर अपने आप क्या लिखेंगे, angle A is equal to raise to निकालना हो तो अपने क्या कर देंगे, उसको एक्स के फॉर्म में या कोई कॉन्सोनेंट उसके पीछे अपने ऐड कर देंगे variables. Angle B is equal to 5x, C is equal to 4x and D is equal to also 5x. So चलो यार, ये तो अपने को पता है कि क्वाड्रिलेटरल मीन्स चारों एंगल से चारों एंगल का टोटल कितना होता है, angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360। So क्या लिखा है, ए की value 4x plus 5x plus angle C की 4x और एंगल डी की 5x is equal to 360। 4 plus 5 9, 9 plus 9 18x, 18x is equal to 360. Therefore x is equal to 360 upon 18. तो x की वैल्यू क्या मिलेगी, 18 टू जार थ्री सिक्स, थर्टी सिक्स और 0 मतलब x की वैल्यू कितनी मिली आपको 20। सो, आपको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, angle A is equal to 4x है। सो 4 इंटू 20, 24 जार एंगल ए कितने का मिला आपको 80 का। Same angle B 5x, therefore 5 into 20, 25 are 100। Same यही फॉर्म में आगे बढ़ेंगे, एंगल सी कितना है 4x है, फोर इंटू एक्स की वैल्यू कितनी फाइंड आउट किया आपने, ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर ज़ार एटी और last angle D five x, right ना। सो एक्स की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फाइव ज़ार हंड्रेड। इस तरह आपको चारों के चार एंगल्स की आपको वैल्यू फाइंड आउट करके बतानी है। चलो और आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू पर। In a parallelogram angle B minus angle A is equal to forty, find all the angles of parallelogram A B C D. आपको चारों एंगल्स फाइंड आउट करना है। अगर पैरेललोग्राम होता है तो सेम यही डायग्राम बनेगा आपके लिए। सो, यहाँ पे अपने बात कर सकते हैं कि एंगल ए नियरर एंगल्स दोनों का टोटल कितना होता है 180। सामने ये दो एंगल्स का भी कितना होगा टोटल 180। और ऑपोजिट एंगल कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। तो आपको इसके रूल्स क्लियर होने चाहिए कि भाई जो पास वाले एंगल्स होते हैं नियर बाय एंगल्स, इसका टोटल कितना होता है 180, और ऑपोजिट एंगल कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, करेक्ट। आपको एक इक्वेशन दे दिया गया है angle B minus angle A is equal to forty. Just मैंने अभी बताया कि पास के दो एंगल्स का टोटल कितना होता है 180, तो therefore angle B plus angle A is equal to 180 अपने लिख सकते हैं ना, करेक्ट। दोनों को क्या करो, सब्ट्रैक्ट कर दो, angle B plus angle A is equal to 180 and angle B minus angle A is equal to 40। देखो यार यहाँ पे एंगल प्लस है और माइनस दोनों कट हो गए। So two angle B is equal to 180 plus 40, 220। So angle B भी कितने का मिलेगा, 220 डिवाइडेड बाय 2, तो एंगल बी की वैल्यू क्या मिलेगी, 110। क्लियर, 110 मिला। तो ये वैल्यू आप पुट कर दो ये इक्वेशन में, या तो यहाँ पे भी रख दो, करेक्ट। सो यहाँ पे अपने इक्वेशन नंबर टू में रखते हैं, तो angle B plus angle A is equal to 180। तो एंगल बी की वैल्यू कितनी है आपके पास, 110 मिली ना आपको। Angle as it is is equal to 180, so therefore angle A कितना मिलेगा, 180 माइनस 110। सो एंगल ए कितना मिला आपको, 70 डिग्री। कितना मिला, 70 डिग्री। जस्ट मैंने अभी आपको बताया था कि ऑपोजिट एंगल्स, ये रहा आपका क्वाड्रिलेटरल, एंगल ए जितना मिलेगा उतना एंगल क्या होगा, C. So angle A is equal to angle C is equal to 70 और angle B is equal to क्या मिलेगा, एंगल डी। तो angle B is equal to angle D is equal to 110। Clear this sum. चलो और आगे बढ़ेंगे। Question number three, in a trapezium P Q R S, P Q parallel to R S, ये आपको दे दिया गया है। If angle P is equal to 150, find the angle S. चलो क्या दिया गया, ट्रेपेजियम दिया गया। तो सबसे पहले ट्रेपेजियम ड्रॉ कर लेते हैं।
ओके, इस टाइप का आपका ट्रेपेजियम्स होगा, ये होगा आपका P Q R and S. उन्होंने अपने को एक चीज़ गिवन दे दी गई है कि एंगल पी आपका दे दिया गया है 150। सो एंगल पी 150 है, आपको एंगल एस फाइंड आउट करना है। जस्ट मैंने अभी बताया था अगर दोनों नियर एंगल्स होते हैं तो उसका टोटल कितना हो जाता है आपका 180। सो लिख दो angle P plus angle S is equal to 180। P की वैल्यू गिवन है 150, एंगल एस आपको फाइंड आउट करना है, तो therefore angle S is equal to 180 minus 150, so therefore angle S is equal to 30। Clear this sum? Have any doubt? नहीं ना? चलो तो फिर आगे बात करेंगे। चैप्टर यही क्वेश्चन नंबर थ्री तक हो गया। फोर, डिफाइन द ट्रेपेजियम। देखो ये वाले क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं करूंगा, डिफाइन आपको डायरेक्टली लर्न कर लेनी है। Define trapeziums and parallelogram, define square and the kite shape. Six number वाला सम है उसको सॉल्व करते हैं। In triangle A B C D E F are the mid point of A B B C and C A. चलो तो फिर एक काम करो, ट्राइंगल ड्रॉ कर दो। ये रहा ट्राइंगल ए, ये बी और ये सी, करेक्ट। डी एफ उसका मिड पॉइंट होता है, यहाँ पे ड्रॉ करो ए बी का डी, बी सी का ई और यहाँ पे आएगा आपका एफ, करेक्ट। चलो इतना ड्रॉ कर दो D E F. Okay, so A B is equal to six, तो A B is equal to six centimetre. फिर दूसरा क्या दिया गया है, B C is equal to seven point two, तो B C is equal to लिख दो seven point two centimetre and A C seven point eight centimetre. ये तीनों चीजें आपको गिवन है। चलो यहां तक का कोई भी डाउट नहीं। चलो फाइंड आउट क्या करना है, पेरीमीटर ऑफ डी ई एफ का आपको पेरीमीटर लेना है। ओके, सो दैट अभी ये चीज तो अपने को पता है कि मिड पॉइंट होता है, तो D F is equal to half क्या हो जाएगा, बी सी, बी सी का हाफ मिलेगा ना। So one by two as it is, B C की वैल्यू कितनी है seven point two, seven point two का हाफ करेंगे कितना मिलेगा थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, मतलब डी एफ की वैल्यू मिल गई। पेरीमीटर का मतलब होता है सबका टोटल। चलो एक डी एफ की वैल्यू मिल गई, सेम उसी तरह करेंगे ई एफ की वैल्यू। सो ई एफ की ऑपोजिट, ई एफ की ऑपोजिट साइड कौन सी है, पैरेलल साइड, ये होगी six. So one by two A B, one by two as it is, A B की वैल्यू कितनी है आपके पास सिक्स, तो आंसर कितना मिलेगा थ्री सेंटीमीटर। नेक्स्ट बात करेंगे ए सी, उसके ऑपोजिट साइड क्या हो गया D E. So D E is equal to one half A C, correct, क्योंकि मिड पॉइंट थियरम से ही चलेंगे ना। तो one by two as it is, A C की वैल्यू कितनी है सेवन पॉइंट एट, कट करो two three jar six one three point nine centimetre, three point nine centimetre. यहाँ तक का डाउट क्लियर। चलो आपको बताया क्या, पूछा क्या गया है कि भाई पेरीमीटर फाइंड आउट करो triangle D E F, D E F perimeter.
Is equal to D E plus E F plus D F. Okay, so कितना है D E? 3.9, E F 3 and 3.6, तीनों का टोटल कर दो। Nine plus six fifteen, one, three plus three plus three nine plus one ten, ten point five centimetre. Clear this sum? Have any doubt? नहीं। तो चलो यहाँ पे अपना चैप्टर नंबर 8 डन होता है। नेक्स्ट आगे बात करेंगे, चैप्टर नंबर 10 दिया हुआ है, बाकी के तो सारे जो डिफाइंस थे मैंने आपको बता दिए, वो तो डायरेक्टली आप लर्न कर लेना। चैप्टर नंबर 10 की बात करेंगे। A B and C D are the equal chords of the circle with the centre P. If angle A P B is equal to 80 degree तो फाइंड द एंगल C P D. चलो, सो पहले तो एक सर्कल ड्रॉ करो। चैप्टर नंबर 10 का क्वेश्चन नंबर 1, सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। तो इक्वल कॉर्ड है, ये एक कॉर्ड है और यहाँ पे एक कॉर्ड, दो कॉर्ड मैंने ड्रॉ कर दी है। एक को नाम दे देते हैं ए बी और दूसरे को नाम दे देते हैं सी डी, दोनों इक्वल कॉर्ड है। सो सेंटर आपको दे दिया गया है, सेंटर पी आपको लिखा गया है तो पी लिख दो। सो यहाँ से अपने क्या करेंगे, ट्रायंगल्स दो ड्रॉ कर देंगे। ऑलरेडी उन्होंने कहा है कि एंगल ए पी बी कितना है, 80 डिग्री। आपको ये बताना है कि C P D 80 degree, C P D कितना है। तो यार डायरेक्टली पता चल जाता है ऑपोजिट एंगल कैसे होते हैं, वर्टिकल ऑपोजिट एंगल सेम होते हैं, बट डायरेक्टली नहीं लिखेंगे, अपने इसको प्रूव करके बताएंगे, करेक्ट। सो तो दो ट्रायंगल अपने चूज करेंगे, triangle A P B and triangle C P D, दो ट्रायंगल अपने ने ले लिए। ओके, सो सबसे पहले बात करेंगे A B is equal to C D. क्यों A B is equal to C D? क्योंकि गिवन था, उन्होंने पहले ही बता दिया, उसके कॉर्ड कैसे है, इक्वल है। चलो फिर इसके बाद क्या करेंगे कि भाई जितना ए पी होगा उतना ही क्या होगा आपका C P. A P is equal to C P is equal to radius ही होगा ना, सेंटर से है तो सेम यही, यही फॉर्म में क्या करेंगे, जितना पी बी होगा उतना ही क्या होगा पी डी। तो P B is equal to P D is equal to also R. चलो तो फिर यहाँ पे एक चीज क्लियर हो जाती है कि भाई कौन सी क्राइटेरिया प्रूव कर रहा है, S S S criteria prove. So triangle A P B is a congruent triangle C P D. यहां तक का क्लियर। सो that इसके बाद क्या लिखो, अगर दोनों ट्रायंगल सेम है तो सीपीसीटी से अगर angle A P B is equal to 80 degree, so that angle C P D is equal to angle C P D, क्योंकि दोनों एंगल कैसे हो जाएंगे आपके, सेम हो जाएंगे, क्योंकि सीपीसीटी से डायरेक्टली अपने प्रूव कर देंगे। क्लियर, हैव एनी डाउट? चलो तो फिर आगे बढ़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर टू रीड करो जरा। क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया हुआ है, define the chord of a circle and the circum. इसके आपको डिफाइन ही देना, इसलिए इसकी अपने सम सॉल्व नहीं करेंगे। नेक्स्ट करेंगे डिफाइन द, ये भी डिफाइन है, segment and the sector of the circle. अगर कोई डाउट्स हो तो कमेंट में लिख के बता देना, तो इसके रिलेटेड मैं आपको एक अलग से आपको हिंट दे दूंगा कि भाई सेक्टर ऑफ सर्कल क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है। Okay, then question number four की बात करेंगे। In a given figure, figure आपको दे दिया गया है A B C D four points है on the circle A C and B D intersect कर रहे हैं ई के अंदर। So angle B E C आपको दे दिया गया है one thirty, angle E C D आपको दे दिया गया है ट्वेंटी। आपको फाइंड आउट करना है बी ए सी, आपको ये फाइंड आउट करना है। क्लियर? चलो पहले एक काम करते हैं, डायग्राम ड्रॉ कर देते हैं। डायग्राम ड्रॉ करने की वजह से आधा आंसर तो आपको ऐसे ही मिल जाएगा। चलो ये एक रहा सर्कल आपका। ओके, then ये क्वेश्चन यहाँ तक का था बी सी। ओके, नेक्स्ट ये दे दिया गया था D. Okay, next B A C भी दे दिया गया ये, और ई आपको दिया गया है वन थर्टी, ये दिया गया है आपको ट्वेंटी। ओके, ये आपको दिया गया है ट्वेंटी डिग्री। सो that आपको फाइंड आउट करना है एंगल बी ए सी, आपको ये फाइंड आउट करना है। चलो तो सबसे पहले क्या करेंगे, चेक करो यार कि भाई ये लीनियर पेयर बन रहा है आपका, बन रहा है लीनियर पेयर। तो लीनियर पेयर अगर बन रहा है तो कितना का एंगल होगा, वन एटी का। तो लिख दो पहले इसको, angle B E C plus angle D E C is equal to one eighty. B E C आपको कितना दे दिया गया वन थर्टी, तो आपको एंगल डी ई सी तो मिल ही जाएगा वन एटी। तो angle D E C one eighty minus one thirty directly लिख देंगे फिफ्टी। चलो यहाँ तक का कोई डाउट नहीं। तो चलो यार ये आपको मिल गया फिफ्टी, तो आप क्या करोगे, डी फाइंड आउट कर लोगे, क्योंकि एक ट्रायंगल बन रहा है ना, ये वाला, ये वाला एक आपका ट्रायंगल्स बन रहा है, तो आप यहाँ से ये डी फाइंड आउट कर लेंगे। चलो so triangle D E C, okay, तो angle D E C plus angle E C D plus angle C D E is equal to one eighty. चलो चलो एंगल डी ई सी कितना आपके पास है फिफ्टी, ई सी डी कितना है आपके पास ट्वेंटी, आपको सी डी ई मिल जाएगा। Okay, then angle C D E is equal to 180 minus 70, so angle C D E is equal to 110 degree. तो आपको सी डी ई कितना मिला, 110 डिग्री। सो दैट अगर मे बी कोई दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं उसका बेस अगर कॉमन होता है, ये भी थियरम में आ चुका, जिसका भी बेस सेम होता है तो उसके एंगल्स कैसे हो जाते हैं, सेम हो जाते हैं। तो लिखो यहाँ पे angle B A C is equal to angle C D, C D और B, correct. So that angle B A C is equal to angle C D E is equal to 110 degree, correct. चलो क्लियर ना दिस सम। ओके चलो आगे और बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 पे रीड करो क्वेश्चंस को। Draw the different pair of a circle, how many point does each have common. कितने पॉइंट्स कॉमन आते हैं वो आपको बताना है। चलो अपने डिफरेंट डिफरेंट पेयर का सर्कल ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं, दोनों एक दूसरे से बहुत दूर डिस्टेंस पर है, सो that दोनों के बीच एक भी पॉइंट मीट, मीट हो रहा है तो डू नॉट इंटरसेक्ट, करेक्ट। चलो नेक्स्ट बात करेंगे। अब मे बी अगर दो सर्कल इस तरह मीट हो रहे हैं, करेक्ट, इसको अपने ले लेते ए और इसको ले लेते हैं बी, करेक्ट, सो दैट दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, how many points, so that only at one point, मतलब वन पॉइंट पे दोनों क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। चलो आगे बात करेंगे और कोई तरीके से सर्कल ड्रॉ सोचते हैं कि और कौन सा ये तरीके से भी सर्कल बन सकता है, ये और ये रहा बीच में और एक सर्कल, करेक्ट। इसको अपने लिख लेते हैं पी और इसको लिख लेते हैं क्यू, सो दैट दोनों कौन से पॉइंट पे मीट होते हैं, ये पॉइंट पे मीट हो गए, so they are only one point, only at one point पे दोनों क्या हो रहे हैं, मीट हो रहे हैं। चलो यहाँ तक का भी क्लियर। चलो चौथी चीज सोचते हैं कि और किस तरह में भी सर्कल ड्रॉ, अ, ज्वाइंट हो सकते हैं, एक ये वाला पार्ट और इस तरह। सो इसको अपने लिख लेते हैं एक्स और इसको लिख देते हैं वाई। सो यहाँ पे लिख दो आप P and Q, so that यहाँ पे कितना पॉइंट पे टच होते हैं, तो इंटरसेक्ट एट टू पॉइंट, कितना पॉइंट पे टच हुए, दो पॉइंट्स के ऊपर टच हुए। मीन्स इसका मतलब ये है कि भाई सर्कल्स अगर दो सर्कल एक दूसरे के साथ अगर मीट होते हैं तो मैक्सिमम कितने पॉइंट कॉमन हो गए, तो मैक्सिमम टू कॉमन पॉइंट आपको मिलेंगे। कितने मिलेंगे, टू कॉमन पॉइंट्स आपको मिलेगा। क्लियर। चलो और आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 रीड करो। In the given figure A B C are the 3 points on a circle with the centre O such that angle B O C is equal to 30 degree and angle A O B is equal to 60 degree. If D is a point on the circle other than the arc ABC and find the angle ADC. आपको ADC find out करना डायरेक्टली मिल सकता है। देखो बच्चों मैं डायरेक्टली बता दे रहा हूँ, ये एंगल्स है सिक्सटी प्लस थर्टी कितना मिलेगा टोटल नाइन्टी, नाइन्टी का हाफ कर दो, ये आपको मिल जाएगा फोर्टी फाइव का। क्लियर? बट that अब इसको लिखने के बारे में सोचते हैं कि किस तरह लिखेंगे, तो यहाँ पे मैं डायग्राम मेंशन नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली आपको डायग्राम यहाँ पे रख के आपको सम सॉल्व करके बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर थे ना। So angle A O C is equal to angle A O B plus angle B O C, angle A O B plus angle B O C. Angle A O B कितना है सिक्सटी, एंगल बी ओ सी कितना है thirty, sixty plus thirty ninety degree. चलो यहाँ तक का clear. Okay, so that angle A O C is equal to ninety, so that angle A D C is equal to one half angle A O C. So ninety by two, ninety by two is equal to forty five. Clear? चलो और आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन रीड करो ये क्वेश्चंस को भी। In the given figure A B C sixty nine and A C B thirty one, आपको फाइंड आउट करना है बी डी सी, आपको ये वाला एंगल फाइंड आउट करना है। ओके, तो यहाँ पे भी क्या करेंगे, ये ट्रायंगल्स आपको दे दिया गया तो एंगल ए की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। जैसे एंगल ए की वैल्यू आपको मिलेगी तो दोनों का बेस क्या है, दोनों ट्रायंगल का बेस अगर सेम होता है तो एंगल्स भी क्या हो जाएंगे उसके सेम हो जाएंगे। क्लियर? चलो अब इसको प्रूव करके बताएंगे। In in triangle A B C, diagram यहाँ पे आपके सामने रखा है, in triangle A B C, okay, so that triangle A B C की बात करेंगे, angle A B C plus angle B A C plus angle C sorry B C A is equal to one eighty. So angle A B C कितना दिया है सिक्सटी नाइन, एंगल बी ए सी तो आपको फाइंड आउट करना है, जबकि एंगल बी सी आपको दे दिया गया है thirty one is equal to one eighty. So angle B A C is equal to one eighty minus sixty nine plus thirty one, sixty nine plus thirty one कितना हो रहा है, sixty nine plus thirty one hundred, तो हंड्रेड सामने जाएगा तो माइनस हो जाएगा। So angle B A C is equal to eighty degree. Clear? चलो आपको बी ए सी मिल गया एटी डिग्री, सो that आप लिख दो angle B D C and angle B A C are in the same segment. अगर दोनों का सेगमेंट सेम है, दोनों का सेगमेंट सेम है, so angle B D C is equal to angle B A C is equal to eighty degree. Clear this sum? Okay, चलो अपने और आगे सम पे चलेंगे।
एट नंबर का सम है, रीड करो। In the given figure ABCD is a cyclic quadrilateral in which AC and BD are in its diagonals. If angle DBC is equal to 55 and angle BAC is equal to 45, find the angle BCD. आपको BCD का एंगल आपको फाइंड आउट करना है। चलो सो डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं तो थोड़ा सा अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं, हो गया। उसके अंदर इस टाइप का एक क्वाड्रिलेटरल है। चलो हम्म, ओके, मेंशन करो A B C and then D. क्या दे दिया गया है? D B C 55। Okay, next B A C 45। Okay, B A C आपको दे दिया गया है 45। तो चलो एक काम करो, ये तो आपको गिवन है। In the quadri cyclic quadrilateral A B C D angle D B C is equal to 55 and angle, uh, B A C is equal to 45। ये दो चीजें तो आपको गिवन थी। ओके, सो लेट्स इसके बाद क्या करेंगे, the angle in subscribe inscribe in the same are is equal. चलो, सो that angle जितना आपको मिलेगा डी बी सी जितना होगा, एंगल डी बी सी जितना ही होगा उतना क्या मिलेगा, एंगल डी ए सी। क्यों ऐसा लिखा गया है D A C? Again time जितना आपका डी बी सी होगा उतना ही आपका डी ए सी होगा। क्यों ऐसा मैं बता रहा हूँ, क्योंकि दोनों का बेस अपने क्या ले लेते हैं, सी डी ले लेते हैं। अगर ये 55 होगा तो ये भी आपका क्या मिल जाएगा, 50 का। दोनों का बेस मैंने क्या ले लिया है, सी डी। अभी जस्ट बताया था दोनों का सेगमेंट कैसा होता है, सेम होता है। तो that angle D A C आपको कितना का मिलेगा, 55। क्लियर। चलो, तो angle D A B is equal to angle D A B is equal to angle D A C, D A C plus angle C A B. Okay, D A C एक बार लिया, दूसरी बार सी ए बी लिया, ये कितना मिला आपको, 55। कहाँ से मिला, क्योंकि दोनों का बेस कैसा था, सेम था। तो लिखो यहाँ पे 55 प्लस 45, तो angle D A B is equal to कितना मिलेगा, 100 डिग्री। करेक्ट, कितना मिला आपको, 100 मिला। चलो, सो that अभी क्या करेंगे, the sum of opposite angles of cyclic quadrilateral is 180, correct. So that यहाँ पे लिखो एंगल बी सी डी। अभी इसका यहाँ ये अपने कौन सा ले रहे हैं, आपको फाइंड आउट करना है B C D. So B C और ये डी, मतलब ये एंगल आपको टोटली फाइंड आउट करना है। So angle B C D plus angle B C D plus angle D A B is equal to 180, correct. B C D आपको कितना दे दिया गया है, फाइंड आउट करना है, तो इसको एज इट इज लिखो। बट एंगल डी ए बी आपको मिल चुका है, कितना मिला है अभी आपने फाइंड आउट किया था 100 इज इक्वल टू 180, 100 सामने चला जाएगा, angle B C D is equal to 180 minus 100, so that angle B C D is equal to कितना मिलेगा आपको 80 डिग्री। क्लियर यहाँ तक का? आज के लिए यहाँ तक का रखेंगे। बाकी का जो एक ही चैप्टर्स बाकी है सेक्शन बी रिलेटेड, उसके रिलेटेड मैं और एक वीडियो बना दूंगा, वहां से आपको ये वाले सम्स मिल जाएंगे। तो आज का लेक्चर यहाँ पे फिनिश करेंगे।